फिर जो है एनकाउंटर देखने को मिला है। ये बड़ी खबर, बड़ा अपडेट हम आप तक साझा कर रहे हैं JammuKashmir के कुपवाड़ा से, जहां पर जो है आतंकियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ हो गई है। बेहद अहम खबर हम आप तक साझा कर रहे हैं JammuKashmir के कुपवाड़ा सेक्टर से, जहां पर आतंकियों और सुरक्षा बलों के बीच जबरदस्त मुठभेड़ हो गई है। पाकिस्तानी घुसपैठ बड़ी साजिश को नाकाम कर दिया गया है। हालांकि इस आतंकी हमले में, मुठभेड़ में सेना का एक जवान शहीद हो गया है। ये बड़ी जानकारी हम आप तक साझा कर रहे हैं। चार जवानों के घायल होने की खबर आ रही है। माचिल सेक्टर में हमले की कोशिश को नाकाम कर दिया गया है। ये बड़ा अपडेट हम आप तक साझा कर रहे हैं। मुठभेड़ में एक पाकिस्तानी आतंकी ढेर कर दिया गया है। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। जबरदस्त तरीके से जो है मुठभेड़ देखने को मिल रही है इस वक्त JammuKashmir के माचिल सेक्टर में, कुपवाड़ा के माचिल सेक्टर में जबरदस्त तरीके से मुठभेड़ हो रही है। दोनों तरफ से अंधाधुंध फायरिंग देखने को मिल रही है, धुआंधार गोलीबारी हो रही है। इस गोलीबारी में सेना का एक जवान शहीद हो गया है, मेजर समेत चार जवान घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर हैं। जबरदस्त तरीके से मुठभेड़ हो रही है, दोनों तरफ से गोलियां चल रही हैं। माचिल सेक्टर में पाकिस्तान की ये बड़ी साजिश नाकाम कर दी है सुरक्षा बलों ने। हालांकि इस हमले में, इस मुठभेड़ में हमने सेना के एक जवान को खो दिया है। चार जवान गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं, जिनमें एक मेजर भी बताया जा रहा है सेना का। फिलहाल पूरे इलाके को घेर लिया गया है। सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से ऊंची ऊंची घनी घनी पहाड़ियां हैं जहां पर जबरदस्त तरीके से मुठभेड़ हो रही है। तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर है, सीधी लाइव तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं उस माचिल सेक्टर की, कुपवाड़ा के माचिल सेक्टर की, जहां पर सुरक्षा बलों ने जो है आतंकी घुसपैठ की कोशिश को नाकाम कर दिया है। ये बड़ी जानकारी, बड़ा अपडेट हम आप तक साझा कर रहे हैं। सुरक्षा बलों ने वहां पर मोर्चा संभाल लिया है। जबरदस्त तरीके से जो है दोनों तरफ से गोलीबारी हो रही है, दोनों तरफ से जो अंधाधुंध फायरिंग की जा रही है। आठ आतंकियों के छिपे होने की जानकारी है सुरक्षा बलों को, जिसके बाद भारतीय सेना और JammuKashmir पुलिस ने मोर्चा संभाल रखा है। और किस तरीके से सेना जो है टूट पड़ी है आतंकियों पर, चारों तरफ से उनको घेर लिया गया है। किसी के भी बच पाने की संभावना ना के बराबर है, क्योंकि आतंकियों को चारों तरफ से जो है सुरक्षा बलों ने घेर लिया है। एक आतंकी ढेर भी कर दिया गया है। पाकिस्तान का ये आतंकी बताया जा रहा है जिसको ढेर कर दिया गया है। मौके पर ही सुरक्षा बलों ने मार गिराया है। बड़ी दुर्गम पहाड़ियां हैं, दुर्गम इलाका है और काफ़ी घना जंगल है, जहां पर यह माचिल सेक्टर में जबरदस्त तरीके की जो है गोलीबारी देखने को मिल रही है। मुठभेड़ में मेजर समेत सेना के चार जवान जो हैं घायल हो गए हैं, एक जवान शहीद भी हो गया है। चारों घायल जवानों को हॉस्पिटल ले जाया गया है। लेकिन ये दुखद खबर है JammuKashmir के कुपवाड़ा से, माचिल सेक्टर से, जो एलओसी के पास ही है, जहां पर जबरदस्त तरीके से मुठभेड़ हो गई है। सुबह सुबह ये मुठभेड़ हुई है और किस तरीके से जो है इस मुठभेड़ में सेना का एक जवान शहीद हो गया है, चार घायल हो गए, एक मेजर बताया जा रहा है, लेकिन एक आतंकी को मौके पर ही ढेर कर दिया गया है, उसको जहन्नुम में पहुंचा दिया गया है। पाकिस्तान का ये आतंकी बताया जा रहा है जिसका काम तमाम कर दिया है सुरक्षा बलों ने। तस्वीरें आप देखिए किस तरीके से अफरा तफरी का माहौल है लाइन ऑफ कंट्रोल पर, वहां पर किस तरीके से जो है बॉर्डर पर बाकायदा अब ये सब तो निगरानी रखती है, लेकिन पाकिस्तान के जो रेंजर्स हैं वो कहीं ना कहीं आतंकी घुसपैठ की कोशिश कराने में सफल हो जाते हैं, लेकिन जब वो अंदर घुसपैठ कर जाते हैं घाटी में, उसके बाद सुरक्षा बल उनको ढेर कर देते हैं। हालांकि इसमें नुकसान जवानों का भी होता है और यही वजह है कि आज हमने भी एक जवान को खो दिया है। चार जवान घायल बताए जा रहे हैं जिनको गोलियां लगी हैं, उनको हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। लेकिन ये बड़ी जानकारी, बड़ा अपडेट हम आप तक साझा कर रहे हैं। मुठभेड़ में सेना के चार जवान जो है घायल हो गए हैं। इसके अलावा एक जवान शहीद हो गया है, वीरगति को प्राप्त हो गया है, एक आतंकी को ढेर कर दिया गया है। पाकिस्तान की ये बड़ी साजिश कुपवाड़ा के माचिल सेक्टर में जो है नाकाम कर दी गई है। तो किस तरीके से जो है JammuKashmir में लगातार एक के बाद एक लगातार आतंकी गतिविधियां बीते कई दिनों से लगातार बढ़ती जा रही हैं और ये कहीं ना कहीं आ, कह सकते हैं इंटेलिजेंस का भी फेलुअर है। किस तरीके से यहाँ पर जो है आतंकी गतिविधियां बढ़ रही हैं और बावजूद इसके जो है यहाँ पर हमारे जवान जो हैं वो शहीद होते जा रहे हैं। हम लगातार एक के बाद एक जवानों को खो रहे हैं। इससे पहले अभी एक आतंकी को मारा गया था और आज एक और आतंकी को ढेर कर दिया गया है। फिलहाल चार जवान घायल बताए जा रहे हैं, एक शहीद भी हो गया है। JammuKashmir के कुपवाड़ा में एलओसी पर माचिल सेक्टर में सुबह सुबह बड़ी आतंकी मुठभेड़ हुई है, जिसमें कह सकते हैं सेना का भी खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। हालांकि एक आतंकी को तो मौके पर ढेर ही कर दिया गया है। तो पिछले कुछ दिनों में आतंकी हमले लगातार बढ़ते जा रहे हैं और ये ताज़ा मामला माचिल सेक्टर से सामने आया, जहां पर सेना और आतंकवादियों के बीच मुठभेड़ हुई है। इस मुठभेड़ में एक मेजर समेत सेना के चार जवान घायल हो गए हैं। घायल जवानों को तुरंत घटनास्थल से निकाल लिया गया है और अस्पताल ले जाया गया है। घायल जवानों में से एक की मौत हो गई है, यानी एक की शहादत हो गई है। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। रक्षा अधिकारियों ने यह जानकारी साझा की है। कुपवाड़ा में भी सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच लगातार जबरदस्त तरीके की मुठभेड़ हो रही है। तो JammuKashmir में ये दो जगह मुठभेड़ हो रही है, एक तो माचिल सेक्टर में हो रही है, दूसरी तरफ कुपवाड़ा जिले के त्रेहगाम सेक्टर में मुठभेड़ जारी है। यहाँ पर भी सेना के तीन जवान घायल बताए जा रहे हैं। तो लगातार जवाबी फायरिंग की जा रही है सुरक्षा बलों की तरफ से, लेकिन किस तरीके से जो है एक के बाद एक आतंकी गतिविधियां बढ़ रही हैं, ये कहीं ना कहीं चुनौतियां बढ़ाने वाली हैं केंद्र सरकार की। केंद्र सरकार लगातार इस पर एक्शन दिखाने की बात कर रही है, लेकिन आतंकी घटनाएं जो हैं वो कम लेने का नाम नहीं ले रही हैं और शायद यही वजह है। आप देखिए पिछले 80 दिन के डेटा पर आप नज़र डालेंगे, पिछले तीन महीनों में आप नज़र डालेंगे तो करीब 14 से 15 बड़े आतंकी हमले हो चुके हैं, जिनमें दर्जनों जवानों को हमने खोया है, दर्जनों जवानों की शहादत हुई है और आज एक और जवान शहीद हो गया।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।